आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है गलत कथन चुनिए। तो दोस्तों हमें गलत कथन का चयन करना है, ठीक है। पहला विकल्प दिया गया है माइकोप्लाज्मा एक भित्ति रहित सूक्ष्म जीव है। दूसरा दिया गया है जीवाणु कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकेन की बनी होती है। तीसरा है पिलाई और फिम्ब्री मुख्य रूप से जीवाणु कोशिकाओं की गतिशीलता के लिए होते हैं। और चौथा और आखिरी विकल्प है साइनोबैक्टीरिया में कशाभी कोशिकाओं का अभाव होता है। तो दोस्तों पहला विकल्प जो है माइकोप्लाज्मा एक भित्ति रहित सूक्ष्मजीव है। तो दोस्तों यह विकल्प बिल्कुल सही है। जो माइकोप्लाज्मा होते हैं इनमें कोशिका भित्ति, ठीक है, क्या होती है, अनुपस्थित होती है, ठीक है। यह कोशिका झिल्ली के द्वारा ही क्या होते हैं, घिरे होते हैं और इसी के कारण इन पर जो एंटीबायोटिक होते हैं उनका कोई प्रभाव नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि एंटीबायोटिक क्या करते हैं, कोशिका भित्ति को नष्ट करते हैं। दूसरा है जीवाणु कोशिका भित्ति एक पेप, पेप्टिडोग्लाइकिन की बनी होती है। तो दोस्तों जीवाणु जो होते हैं यह जगत मोनेरा के सदस्य होते हैं और प्रोकैरियोट होते हैं, ठीक है, और इनकी कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकेन की ही बनी होती है, ठीक है। और प्रोकैरियोट जो होते हैं इनमें केंद्रक क्या होते हैं, नहीं पाया जाता है। तीसरा विकल्प दिया गया है पिलाई और फिम्ब्री मुख्य रूप से जीवाणु कोशिका की गतिशीलता के लिए होते हैं। तो दोस्तों जो पिलाई होता है, ठीक है, यह क्या होते हैं, रोम के समान क्या होती है, संरचना होती है, ठीक है। क्या होती है, रोम के समान संरचना होती है, जो कि पिलाई और पिम्ब्री जो है यह दोनों ही रोम के समान संरचना है, जो कि कोशिक जो जीवाणु होता है उसे किसी पोषक से चिपकने के लिए उत्तरदायी होती है, ठीक है। और जीवाणुओं में गति के लिए क्या होता है, कशाभिका पाई जाती है, ठीक है। तो दोस्तों यह कथन क्या है, गलत दिया गया है, ठीक है। और चौथा और आखिरी विकल्प है साइनोबैक्टीरिया में कशाभी कोशिकाओं का अभाव होता है। तो दोस्तों जो साइनो जीवाणु होते हैं इनमें इनकी कोशिकाओं में कशाभिका यानी कि फ्लैजिला, ठीक है, क्या होता है, अनुपस्थित होता है, ठीक है।
इसलिए यह विकल्प गलत हो जाएगा क्योंकि हमें गलत कथन बनाना, बताना है। तो यहाँ पर हमारे प्रश्न का उत्तर होगा, पिलाई और फिम्ब्री मुख्य रूप से जीवाणु कोशिका के लिए गतिशीलता के लिए होते हैं, यह गलत है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।